धरती की तरफ अंतरिक्ष से एक आफत बड़ी तेज़ रफ्तार से आ रही है। यह आफत है एक बहुत बड़ा उल्कापिंड यानी कि asteroid. यह उल्कापिंड अगर धरती पर गिरा तो कई किलोमीटर तक की तबाही मचा सकता है, क्योंकि ये जो उल्कापिंड है इसकी गति काफ़ी तेज़ है, यानी कि इसकी रफ्तार बहुत ज़्यादा तेज़ है। वहीं अगर यह उल्कापिंड समुद्र में गिरा तो बड़ी सुनामी पैदा कर सकता है। इस उल्कापिंड के धरती की तरफ आने में बस कुछ ही घंटे बाकी हैं। यह उल्कापिंड दोपहर बारह बज के पंद्रह मिनट पर धरती के करीब से गुजरेगा। इस asteroid का नाम है 2010 NY65। यह 1017 फीट लंबा है, यानी कि Statue of Liberty से करीब तीन गुना बड़ा और Qutub Minar से चार गुना बड़ा, क्योंकि Statue of Liberty 310 फीट और Qutub Minar 240 फीट लंबा है। इस उल्कापिंड की गति 13 किलोमीटर प्रति सेकंड है, यानी कि 46,500 किलोमीटर प्रति घंटा। वहीं अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी NASA का अनुमान है कि यह धरती से करीब सैंतीस लाख किलोमीटर की दूरी से निकलेगा। हालांकि अंतरिक्ष विज्ञान में यह दूरी ज़्यादा नहीं मानी जाती। NASA के वैज्ञानिक उन सभी asteroid को धरती के लिए खतरा मानते हैं जो धरती से 75 लाख किलोमीटर की दूरी के अंदर निकलते हैं। इन तेज़ रफ्तार गुजरने वाले खगोलीय पिंडों को नियर अर्थ ऑब्जेक्ट यानी कि NEO कहा जाता है। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले इन छोटे छोटे खगोलीय पिंडों को asteroid या क्षुद्रग्रह कहते हैं। ये ज़्यादातर मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच मौजूद asteroid बेल्ट में पाए जाते हैं। इनसे इनसे कई बार धरती को भारी नुकसान होने की आशंका रहती है। उल्कापिंड के धरती के पास से गुजरने की जून में यह तीसरी घटना है। इससे पहले यह छः जून को धरती के पास से गुजरा था। उसके बाद आठ जून को 2013 X22 asteroid नाम का उल्कापिंड धरती के पास से गुजरा था। साल 2013 में भी Chelyabinsk asteroid रूस में गिरा था। तब इसके गिरने से एक हज़ार से ज़्यादा लोग घायल हो गए थे और हज़ारों घर टूट के बिखर गए थे।